हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे 20 दिसंबर यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। इस वीडियो में दोस्तों चर्चा करने वाले हैं Inox India, Innova Captab, Azad engineering, happy forgings, Motison jewellers और भी वो दोस्तों बहुत सारे आईपीओज है जो डेफिनेटली आपको एक्शन में देखने को मिलेंगे। वैसे तो आज दो आईपीओज की लिस्टिंग हो गई थी और आज तीन आईपीओ की क्लोजिंग है और आज से एक नया आईपीओ भी ओपन हुआ है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों अभी वो ये है कि क्या बाजार की गिरावट का असर आपको आईपीओ पर पड़ता देखने को मिलेगा, तो ये हम समझेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो दोस्तों शुरू करते हैं मुथूट माइक्रोफिन से। सो मुथूट माइक्रोफिन आईपीओ का आज आखिरी दिन है और दोस्तों आज आईपीओ क्लोज हो जाएगा। 277 से 291 रुपीज़ का प्राइस बैंड है। 51 शेयर्स का लॉट साइज रखा गया है। कुल मिलाकर 960 करोड़ का ये आईपीओ है। बाकी याद रखिएगा लिस्टिंग होगी बीएसई एनएसई दोनों के ऊपर। अगर आप कंपनी के एम्प्लॉय तो आपके लिए फोर्टीन रुपीज़ पर शेयर का डिस्काउंट भी है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये है, यही है अभी कि इस आईपीओ में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। अगर देखा जाए तो दोस्तों क्यूआईबीज़ ने कुल मिलाकर अभी तक 12 गुना इस इशू को सब्सक्राइब किया है, यानी 2340 करोड़ के आसपास क्यूआईबीज़ ने लगा दिए। 11.62 टाइम दोस्तों एच नाइन ने सब्सक्राइब किया है इस इशू को, ऑलमोस्ट 1655 करोड़ इस आईपीओ में लगा दिए। और रिटेल कैटेगरी ने 7.26 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब कर दिया, यानी ऑलमोस्ट 2415 करोड़ लगा दिए। देखिए अब एक बात साफ है कि देखिए बाजार तो गिरा है और इस बात को डिनाई नहीं कर सकते, तो इसका असर पड़ सकता है आपको लिस्टिंग्स पर भी, याद रखिएगा। तो I think यही देखने वाली बात होगी कि इसके अंदर कितना टोटल पैसा निकल के आता है। बट हाँ, अगर आपके पास, आपको अगर अवॉइड करने का मन हो तो कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं होगी इस इशू के अंदर, मुझे अब ऐसा लग रहा है। क्यों? Because reason simple है, मार्केट जितना तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला है उसका थोड़ा बहुत तो असर पड़ेगा ही। अगला दोस्तों आईपीओ है मोतीसन ज्वेलर्स का। ये आईपीओ भी आज क्लोज होने वाला है। 52 से 55 रुपीज़ का प्राइस बैंड है। लॉट साइज 250 शेयर्स का है। टोटल इशू साइज 151.09 करोड़ का है। पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होगी। जो अभी तक का सब्सक्रिप्शन देखा गया है उसके हिसाब से फ्रेंड्स करीबन 77.82 टाइम क्यूआईबीज़ ने इस इशू के अंदर पैसा लगा दिया है। एच नाइज ने 278 टाइम्स के आसपास इस इशू के अंदर अभी तक पैसा लगा है, जिसमें बिग एच नाइज ने 243 times and small H N Is ने 348.86 टाइम्स। रिटेल कैटेगरी दोस्तों 122 गुना भर चुकी है। कुल मिला के जो इशू है वो 142.98 टाइम्स के आसपास अभी बढ़ता हुआ नजर आ गया है। ऑलमोस्ट 15,000 करोड़ के आसपास इस आईपीओ के अंदर आ चुके हैं। कंपनी को ज़रूरत कितने की है? मात्र 100 करोड़ की, और उसके अंदर 15,000 करोड़ के आसपास दोस्तों इस इशू के अंदर अभी तक आ चुके हैं। अगला दोस्तों आईपीओ आता है सूरज एस्टेट डेवलपर्स का। ये आईपीओ दोस्तों आज क्लोज हो जाएगा और 340 से 360 रुपीज़ का प्राइस बैंड है। 41 शेयर्स का एक लॉट रखा गया है। कुल मिला के 400 करोड़ का दोस्तों ये आईपीओ और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। लिस्टिंग बीएसई एनएसई दोनों पर होने वाली है। जो अभी तक का दोस्तों सब्सक्रिप्शन है उसके हिसाब से ऑलमोस्ट 9.88 टाइम्स क्यूआईबीज़ ने इस इशू के अंदर पैसा लगाया है। 15.15 टाइम्स एच एन आई ने सब्सक्राइब कर दिया है 908.71 करोड़ के आसपास, जिसमें बिग एच एन आई ने 13.59 एंड स्मॉल एच एन आई ने 18.26। रिटेल कैटेगरी ने 8.45 टाइम दोस्तों इस इशू को सब्सक्राइब किया है एंड कुल मिलाकर जो इशू है वो 10.29 टाइम अभी तक सब्सक्राइब होने में कामयाब हो गया है।
Happy forgings IPO दोस्तों आज इस इशू का सेकंड डे है और ये आईपीओ कल क्लोज होगा, यानी ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को क्लोजिंग आपको देखने को मिल जाएगी इस आईपीओ की। फेस वैल्यू है दो रुपये पर शेयर की, आठ सौ आठ से आठ सौ पचास रुपये का। प्राइस कंपनी ने सेट किया है सेवनटीन शेयर्स का दोस्तों एक लॉट साइज है, जिसमें से एक हज़ार आठ करोड़ का ये आईपीओ है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है चार सौ करोड़ का और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल है छः सौ आठ पॉइंट पाँच नौ करोड़ का। लिस्टिंग होगी B S C N S C दोनों के ऊपर। अभी तक का जो दोस्तों सब्सक्रिप्शन है उसमें क्यू आई बीज ने कुल मिला के फोर्टी वन परसेंट के आसपास इस इशू को भरा है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने thirteen point four nine time के आसपास इस इशू को भरा है, जिसमें twelve point six five time दोस्तों big HNIs and small HNIs ने fifteen point one six times, retail category six point five six times के आसपास सब्सक्राइब हो चुकी है। एंड कुल मिलाकर ये जो इशू है वो six point two nine times के आसपास सब्सक्राइब होने में अभी तक कामयाब हो चुका है। तो एक ठीक ठाक सब्सक्रिप्शन हम कह सकते हैं इस आईपीओ के अंदर आपको रिसीव होता हुआ देखने को मिल रहा है। आरबीजेड ज्वेलर्स दोस्तों कुल मिला के ये आईपीओ का भी आज सेकंड डे है और कह सकते हैं कि ये आईपीओ भी क्लोज हो जाएगा कल, यानी ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को। नाइन्टी फाइव से हंड्रेड रुपीज़ का प्राइस बैंड है। वन फिफ्टी शेयर्स का दोस्तों लॉट साइज है, कुल मिला के सौ करोड़ का ये आईपीओ है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, लिस्टिंग बी एस सी दोनों पर होगी। अभी तक का दोस्तों जो सब्सक्रिप्शन है उसमें क्यू आई बीज ने कुछ भी वैसा ज़्यादा नहीं लगाया, यानी only zero point zero one times यानी एक परसेंट। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने two point two seven times के आसपास इस इशू को भरा है। एंड जो रिटेल कैटेगरी है वो almost ten point eight eight times दोस्तों अभी तक भर चुकी है। कुल मिला के five point six eight times यानी ऑलमोस्ट पाँच सौ करोड़, साढ़े चार सौ करोड़ रुपये प्रिसाइज अभी तक इस कंपनी को रिसीव हुए हैं। तो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन उतना कुछ हाई आपको देखने को नहीं मिलेगा, बट let's see कितना पैसा निकल के आता है at the end of the day. अगला दोस्तों आईपीओ आता है मुफ्ती मेंस वियर का। सो मुफ्ती मेंस वियर आईपीओ का आज सेकंड डे है। दो रुपये की फेस वैल्यू है, टू सिक्सटी सिक्स से टू एटी रुपीज़ का प्राइस बैंड है। लॉट साइज है फिफ्टी थ्री शेयर्स का। Five forty nine point seven eight crore का ये आईपीओ है, पूरा का पूरा fresh sorry offer for sale है। लिस्टिंग होने वाली है B S C N S C दोनों के ऊपर। जो अभी तक का दोस्तों सब्सक्रिप्शन है उसके हिसाब से क्यू आई बीज ने कुल मिलाकर इसको ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास भरा है। नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने eight point one five times के आसपास भरा है, जिसमें बिग एच ने five point eight five time and small HNIs ने twelve point seven three time. Retail category seven point three zero times भर चुकी है। एंड टोटल मिलाकर ये जो इशू है वो फाइव पॉइंट फोर सेवन टाइम्स अभी तक भरने में कामयाब हुआ, यानी ऑलमोस्ट दो हज़ार एक सौ छः करोड़ के आसपास इस आईपीओ ने अभी तक रिसीव कर लिए हैं। अगला दोस्तों आईपीओ आता है आज़ाद इंजीनियरिंग का। सो इस आईपीओ का भी आज से ओपनिंग हो चुका है और ये आईपीओ ओपन रहेगा बाईस दिसंबर तक। दो रुपये की फेस वैल्यू है, फोर नाइन्टी नाइन से फाइव ट्वेंटी फोर रुपीज़ का प्राइस बैंड है। ट्वेंटी एट शेयर्स का लॉट साइज रखा गया है। कुल मिला के सात सौ चालीस करोड़ का दोस्तों ये आईपीओ है, जिसमें से दो सौ चालीस करोड़ का फ्रेश इशू है और बाकी का बचा हुआ पाँच सौ करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। लिस्टिंग बी एस सी दोनों पर होने जा रही है। जो अभी तक का दोस्तों सब्सक्रिप्शन है इसमें क्यू आई बीज ने तो कुछ खास पैसा नहीं लगाया, लेकिन नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स ने ऑलमोस्ट चार गुना पहले ही दिन इस इशू को भर दिया है, जिसमें three point zero seven times big HNIs and five point eight six times small HNIs. Retail category भी दोस्तों पीछे नहीं है, ऑलमोस्ट तीन गुना के आसपास भर चुका है। एंड टोटल मिलाकर जो इशू है वो first day two point three five times subscribe होने में कामयाब हो चुका है। बारह सौ करोड़ के आसपास ऑलरेडी दोस्तों इस आईपीओ को रिसीव हो चुके हैं।
कल से दोस्तों एक और नया आईपीओ जो है इनोवा कैपटैप वो भी ओपन होने जा रहा है। ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी सिक्स दिसंबर के बीच में दोस्तों ये इशू ओपन रहेगा। प्राइस बैंड है फोर ट्वेंटी सिक्स से four forty eight rupees per share का। लॉट साइज है थर्टी थ्री शेयर्स का। टोटल इशू साइज है फाइव सेवेंटी करोड़ का, जिसमें से फ्रेश इशू है तीन सौ बीस करोड़ का और बाकी का बचा हुआ ढाई सौ करोड़ का है ऑफर फॉर सेल। लिस्टिंग होगी B S E N S E दोनों के ऊपर। तो देखते हैं अब ये आईपीओ कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव कर पाता है कल यानी पहले दिन, बाकी कितना रिस्पांस आएगा ये देखने वाली बात होगी। आज दोस्तों इसकी एंकर बुक भी निकल कर आएगी, तो देखते हैं एंकर इन्वेस्टर्स में नाम कौन-कौन से आते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स ग्रे मार्केट पे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो बात करेंगे बालाजी वॉल्व कॉम्पोनेंट एक B S C S M E issue के बारे में जो ओपन होने जा रहा है 27 से 29 दिसंबर के बीच में। 21 करोड़ का आईपीओ का साइज है। अगला है दोस्तों ए आई के पाइप्स, एक और B S C S M E issue है जो ओपन होगा दोस्तों 26 से 28 दिसंबर के बीच में। 15 करोड़ का आईपीओ का साइज है, 89 रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। अगला है दोस्तों समीरा एग्रो, एक N S C S M E issue, one eighty rupees का प्राइस बैंड है। कोई भी अभी तक ग्रे मार्केट नहीं स्टार्ट हुई है। Sixty two point six four crore का दोस्तों इस आईपीओ का साइज है, याद रखिएगा। ये एक और एसएमई सेगमेंट का इशू है जो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से ओपन होगा। अगले दोस्तों आईपीओ है इनोवा कैपटैप, ऑलमोस्ट 47% पे ग्रे मार्केट इंटैक्ट है, हम ये कह सकते हैं। बाकी जैसे मैं आपको बताया ये इशू कल से ओपन होने जा रहा है और अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव होगा, इस तरह की एक्सपेक्टेशन लगाई जा सकती है। अगला आईपीओ है दोस्तों supreme power. Supreme power equipment एक एनएससी एसएमई इशू है। ऑलमोस्ट दोस्तों 77% की करंट ग्रे मार्केट है और 47 करोड़ का आईपीओ का साइज है ऑलमोस्ट। ये भी आईपीओ कल से ओपन होगा और 26 दिसंबर तक ओपन रहेगा। अगला है दोस्तों इंडिफ्रा, एक एनएससी एसएमई इशू, पैंसठ रुपये का प्राइस बैंड है। ट्वेंटी फर्स्ट से ट्वेंटी सिक्स दिसंबर के बीच में ये इशू ओपन होगा। 14.04 करोड़ का दोस्तों आईपीओ का साइज है। अगले दोस्तों आईपीओ आता है ट्राइडेंट टेक लैब्स, एक BSE S sorry NSE SME issue जो ऑलमोस्ट दोस्तों ओपन होने जा रहा है कल से। 16 करोड़ का आईपीओ का साइज है, पैंतीस रुपये का प्राइस बैंड है, but grey market one one four percent ऊपर चल रही है। आज़ाद इंजीनियरिंग आज से आईपीओ ओपन हो चुका है, बाकी ऑलमोस्ट 84% का करंट ग्रे मार्केट है। और दोस्तों याद रखिएगा ये जो इशू है वो ट्वेंटी सिक्स तक ओपन रहेगा। हमेशा मैं दोस्तों एक बात जरूर कहता हूँ कि ग्रे मार्केट को देख के आईपीओ में ना लगाए, because grey market हम बताते हैं only for information and educational purpose. कभी भी ग्रे मार्केट सही होगी ऐसी कोई गारंटी नहीं होती है, तो इसीलिए दोस्तों कंपनी में खुद समझे और फिर जाकर पैसा लगाए, सबसे बेहतर होता है। अगले दोस्तों आईपीओ आता है फिर हैप्पी फोर्जिंग्स का, आ, ये इशू का सेकंड है, ऑलमोस्ट फोर थर्टी फाइव rupees का करंट ग्रे मार्केट है। इशू जो है अच्छा सब्सक्रिप्शन रिसीव कर रहा है, बाकी इशू कल बंद हो जाएगा और इसमें एक दिन और बचा है भी पैसा लगाने को। अगला है शांति स्पिंटेक्स, एक B S C S M E issue. Almost दोस्तों ये जो इशू है वो आज सेकंड डे है, कल बंद हो जाएगा। अभी तक 4.33 टाइम्स के आसपास सब्सक्रिप्शन रिसीव कर चुका है। अगला है दोस्तों मुफ्ती जीन्स, ग्रे मार्केट 52% के आसपास अभी करंटली चल रही है और हम कह सकते हैं दोस्तों इशू 5 गुना से ज़्यादा अभी तक सब्सक्राइब भी हो चुका है, तो एक अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन अभी तक रिसीव हुआ है। इलेक्ट्रोफोर्स इंडिया एक N S C S M E issue है, दस रुपये की ग्रे मार्केट है। बाकी दोस्तों ये जो I P O है ये क्लोज हो जाएगा कल ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को। R B Z jewellers thirty percent पे ग्रे मार्केट दोस्तों चल रही है अभी, यानी थर्टी परसेंट के आसपास ऑलमोस्ट स्टार्ट हुई है, उस पर टिकी हुई है। बाकी सब्सक्रिप्शन वाइज पाँच गुना के आसपास दोस्तों इशू जो है वो सब्सक्राइब हो ही चुका है।
अगले दोस्तों आईपीओ आता है मुथूट माइक्रोफिन और यहाँ पर तो ग्रे मार्केट बिल्कुल बची नहीं है। मतलब ग्रे मार्केट दोस्तों कहाँ थी और कहाँ आ चुकी है, मात्र पंद्रह रुपये। इतनी ज़्यादा दो, दोस्तों ग्रे मार्केट गिर चुकी है, पता नहीं कैसे गिरी, कोई मतलब पता नहीं है, बट स्टिल जो वैल्यू है वो पंद्रह रुपये के आसपास चल रही है। सहारा मैरीटाइम एक दोस्तों B S E S M E issue है जो ओपन होगा अट्ठारह दिसंबर से बीस दिसंबर के बीच में। क्लोजिंग कब होने वाली है इसकी, सोलह गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, आज क्लोजिंग होने वाली है। अगला है दोस्तों मोतीसन ज्वेलर्स, ग्रे मार्केट में तो यहाँ पर भी गिरावट है क्योंकि एक समय पे 200 परसेंट थी, लेकिन अब एकदम 130 परसेंट पे ग्रे मार्केट आ चुकी है। सेवेंटी टू रुपीज़ चल रही है इसकी करंट ग्रे मार्केट। आज आईपीओ का आखिरी दिन है। अगला है सूरज एस्टेट, ग्रे मार्केट में यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिल रही है। अब 9.72 परसेंट आ गई है, एक समय पे अभी 18-19 परसेंट चल रही थी और अचानक से यहाँ पर भी तेज़ी से गिरावट आई है, बट अभी 9 परसेंट के आसपास करंटली ग्रे मार्केट यहाँ पर चल रही है। तो असर अगर आप देखेंगे बाजार की गिरावट का साफ साफ दिख रहा है। बेंचमार्क कंप्यूटर सॉल्यूशंस आईपीओ का अलॉटमेंट आ चुका है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है ट्वेंटी फर्स्ट यानी कल को, यानी कल यानी। अगला दोस्तों आईपीओ है सीआरएम रिसाइकलिंग, इसका भी अलॉटमेंट आ चुका है, तो लिस्टिंग इसकी भी कल है, seventy eight point two six percent current grey market है। श्री ओ एस एफ एम, इसकी भी दोस्तों लिस्टिंग होने वाली है कल, अलॉटमेंट ऑलरेडी आउट हो चुका है। INOX India allotment out हो चुका है, तो अगर आपने चेकआउट नहीं किया जाके तो आप चेकआउट कर सकते हैं। Seventy four point two four percent की करंट ग्रे मार्केट चल रही है एंड डेफिनेटली कल इसकी लिस्टिंग होगी। सबसे तो कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको भी इशू आया। बाकी दोस्तों आज जैसे मैंने बताया दो आईपीओ की लिस्टिंग हुई, तो एक आईपीओ जो था इंडस शेल्टर फाइनेंस जिसकी ग्रे मार्केट थी ऑलमोस्ट 31 परसेंट, लिस्ट होता है 25 परसेंट पे, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ग्रे मार्केट जो थी उससे काफ़ी नीचे आप कह सकते हैं लिस्टिंग हुई। लेकिन दूसरा आईपीओ दोस्तों डॉम्स जिसकी ग्रे मार्केट चल रही थी 64 परसेंट, वो लिस्ट होता है 77 परसेंट पे, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं बहुत बढ़िया मुनाफा देखने को मिला। इंडस शेल्टर में मुनाफा था, लेकिन डेफिनेटली कंपेरेबल अगर आप करेंगे तो डॉम्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मुनाफा हुआ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.